घल्वोएवरिबन, आज साइंस डे है तो हम पहले ये बात करेंगे कि साइंस डे क्यों सैलीब्रेट किया जाता है साइंस डे को सैलीब्रेट करने के लिए Dr. C.V. Raman का example लिया जाता है जब Dr. C.V. Raman ने रमन अफेक्ट की discovery करी थी तब Science Day 28th Feb को मनाया जाने लगा अब रमन एफेक्ट क्या है वो हम डिस्कस करते हैं रमन एफेक्ट मतलब रमन नाम के साइन्टिस्ट पर ही इस प्रोसेस का नाम रमन एफेक्ट पढ़ गया डोक्टर सीवी रमन ने नैनो पार्टिकल की डिस्कवरी करी उस नैनो पार्टिकल की हल्प से इंजेक्शन लगा दिया जब वो नैनो पार्टिकल किसी परसन की बोडी के अंदर चले गए तो वो क्या हुए एक स्ट्रक्चर बन गए जब उसने लेजर लाइट की हल्प से उस परसन की बोडी पर लेजर लाइट मारी तो वो नैनो पार्टिकल उस लेजर लाइट को रिफ्लेक्ट कर रहे थे अब वो नैनो पार्टिकल लेजर लाइट को रिफ्लेक्ट क्यों कर रहे थे क्योंकि वो वो कैंसर के सेल बन गए थे मतलब क्या है इसका कि किसी पर्षन की बोडी में कैंसर के सेल पाए जाते हैं या नहीं पाए जाते उसने डिसकावरी करी इसकी डिसकावरी के लिए 1930 में इनको नोबल प्राइज मिला डॉक्टर सीवी रमन बहुत बड़े साइंटिस्त थे जब डॉक्टर सीवी रमन ने इन्जेक्शन की हल्प से नैनो पार्टिकल को किसी पर्षन की बोडी के अंदर भेज दिया वो नैनो पार्टिकल ने क्या किया कैंसर के सेल पर वो आसपास में गिर गए उसने घेरा भना लिया कैंसर के सेल के उपर जब लेजर लाइट पास की गई उस पर्षन की बोडी के उपर तो वो नैनो पार्टिकल कैंसर के सेल पर क्या कर रहे थे laser light को reflect कर रहे थे मतलब रमन effect की discovery इसलिए करी गई तांकि किसी person को cancer है या नहीं है पता चल सकी जैसे typhide के लिए Vidar test use किया जाता है उस person को typhide है या नहीं तो ये थी discovery जो CV रमन नहीं करी थी 28th feb को इसलिए उनको nobel prize मिला 1930 में तो इसी वज़े से 28th feb को science day मनाया जाता है तो आज मैं आपको science day की poem सुनाने जा रहा हूँ ठीक है तो start करते हैं Edison ने बलब बनाया Graham Bellephone अब पहिये को किसने खोजा हमें बताये कौन Edison ने बलब बनाया Graham Bellephone पर पहिये को किसने खोजा हमें बताये कौन वीडियो को like, share और comment कर देना और channel को subscribe कर लेना Thank you very much